हम सबको अपना आशिरवचन दें, अपना शुब संदेश दें, माननिय प्रधारमंत्री महोदे मन्च पर विराजमान गुजरात के राजपाल स्री आचार्य देवरत जी, मुख्यमंत्री स्री विजय उरुपानी जी, केंद्रिय मंत्री परिषद के मेरे सहयोगी स्री प्रधाद प्रटेल जी, लोगसभा में मेरे साथी साउसद स्री स्री आरपाटिल जी, अम्दबाद के नवनिर्वाचीत मेर, स्रिमान किरीड भाई, साबर्मत्री ट्रस्ट के ट्रस्टी, स्री कार्ति के इस्थारा भाई, और साबर्मत्री आश्रम को समर्पित जिनका जीवन है, ऐसे आदर्निय अमृत मोदी जी, देश भर से हमारे साथ जुड़े हुए, सभी महानुभाव, देवियों और सज्जनों, और मेरे युवा साथियों, आज जब मैं सुबह दिल्ली से निकला, तो बहुत ही अदभूत संयोग हुआ, अमृत महुत्सव के प्रारम होने से पहले, आज देश की राजधानी में, अमृत वर्षा भी हुई, और वरुन देव ने आशिरवाद भी दिया, यह हम सभी का सौभाग्य है, कि हम आजध भारत के इस इतिहासी कालखन के साक्षी बन रहे हैं, आज दांडी यात्रा की वर्षिगांट पर, हम बापू की इस कर्म स्थली पर, इतिहास बनते भी देख रहे हैं, और इतिहास का हिस्सा भी बन रहे हैं, आज आज आधि के अमरुत महुत्सव का प्रारंब हो रहा हैं, पहला दीन है, अमरुत महुत्सव 15 अगस्त 2022 से 75 सप्ता पूर्व आज प्रारंब हो रहे हैं, और 15 अगस्त 2023 तक चलेगा, हमारी यहां माननेता है कि जब कभी ऐसा आउसर आता है, तब सारे तिर्थों का एक साथ संगम हो जाता है, आज एक राष्ट के रूप में भारत के लिए भी ऐसा ही पवित्र आउसर है, आज हमारे स्वादिंता संगराम के कितने ही पुन्य तिर्थ, कितने ही पवित्र केंद्र सावर्मती आश्रम से जुड़े रहे, स्वादिंता संगराम की पराकाश्टा को प्रणाम करने वाली, अन्नमान की सल्यूलर जेल, अरुनाचल प्रदेश से, एंगलो इंडियन वार की गवा की केकर मॉनिंग की भुमी, मुंबई का अगस्त क्रांती मैदान, पंजाब का जलिया वाला बाग, उत्तर प्रदेश का मेरट, काकोरी और जासी, देश भर मैं से कितने ही स्थान पर आज, एक साथ इस अम्रुत महोसव का स्री गणेश हो रहा है, ऐसा लग रहा है, जैसे आज हादी के असंख्य संगर्ष, असंख्य बलिदानों का, और असंख्य तपस्याओं की उर्जा, पूरे भारत में एक साथ पुनर जागरुत हो रही है, मैं इस पुन्य अवसर पर बापु के चरणों में अपने स्रधा सुमन अरपित करता हूं, मैं देश के स्वाधिन्ता संगराम में अपने आपको आहूत करने वाले, देश को नेत्रुत्व देने वाली सभी महान विबुतियों के चरणों में आदर पुर्वक नमन करता हूँ उनका कोटी-कोटी बंदन करता हूँ मैं उन सभी वीर-जवानों को भी नमन करता हूँ जिनोंने आजादी के बाद भी राष्ट रक्षा की परंपरा को जीवित रखा देश की रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान दिये शहीद हो गए जिन पुन्य आत्माओं ने आजाद भारत के पुनन निर्माण में प्रगति की एक एक इट रखी पचत्तर वर्ष में देश को यहां तक लाए मैं उन सभी के मैं उन सभी के चरणों में भी अपना प्रणाम करता हूँ साथियों जब हम गुलामी के उस दौर की कलपना करते हैं जहां करोडों करोडों लोगों ने सद्यों तक आजादी के एक सुबह का इंतजार किया तब यह एसास और बढ़ता है कि आजादी के 75 साल का उसर कितना आयतिहासिक है कितना गवरवशाली है इस परव में शास्वत भारत की पनमपरा भी है स्वाधिन तासंगराम की परचाई भी है और आजाद भारत के गवरवान्वित करने वाली प्रगती भी है इसलिए अभी आपके सामने जो प्रेजेंटेशन रखा गया उसमें अमरुत महोत्सव के पांच स्तंभों पर विशेश जोड दिया गया है freedom struggle, ideas at 75, achievements at 75, actions at 75 or results at 75 ये पांचों स्थम आजादी की लड़ाई के साथ साथ आजाद भारत के सपनों और कर्तवियों को देश के सामने रखकर आगे बढ़ने की प्रेरणा देंगे इनी संदेशों के आधार पर आज अमरुत महोसव की वेबसाइट के साथ चर्खा अभियान और आत्म निर्वर इंक्यूबेटर को भी लॉंच किया गया है भाई और बेहनों इतिहाँ साक्षी है कि किसी राष्ट का गवरव तबी जागरत रहता है जब वो अपने स्वाभिमान और बलिदान की परंपराओं को अगली पीडी को भी सिखाता है संसकारित करता है उन्हें इसके लिए निरंतर प्रेरित करता है किसी राष्ट का भविश तबी उजवल होता है जब वो अपने अतीत के अनुभवों और विराष्ट के गर्व से पल पल जुड़ा रहता है फिर भारत के पास तो गर्व करने के लिए अथाँ भंडार है सम्रुद इतिहास है चेतना मैं संसकृतिक बिरासत है इसलिए आजादी के 75 साल का ये अवसर एक अमृत की तरह वर्तमान पीजी को प्राप्त होगा एक ऐसा अमृत जो हमें प्रतिपल देश के लिए जीने देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करेगा साथियों हमारे यहां बेदों में एक वाक्य है मृत्यो मृक्षिय मामृताम अर्थात हम दूख कष्ट कलेश और विनास से निकल कर अमृत की तरब बढ़ें अमर्ता की और बढ़ें यही संकल्प आजाजी के इस अमृत महोत्सव का भी है आजादी का अमृत आजादी का महोत्सव यानी आजादी की उर्जा का अमृत आजादी का अमृत महोत्सव यानी स्वाधीन ता से नानियों से प्रेणाओं का कामरूत आज आज़े कामरूत महोह सब यानि नए विचारों कामरद का महोत्स पूराज में पूरा करने का महोट्स है this महोत्सव वैश्विक शंतिका विकास का महोत्सव है साथियों अंबुरुत महोत्सव का सुभारम दांडी यात्रा के दीन हो रहा है उस एक्तिहासिक छण को पुनरजीवित करने के लिए एक यात्रा भी अभी शुरू होने जा रही है यद्वूत संयोग है कि दांडी यात्रा का प्रभाव और संदेज भी वैसाही है जो आज देश अमरुत महोत्सव के माध्यम से लेकर आगे बढ़ रहा है गांडी जी की इस एक यात्रा ने आजहादी के संगर्ष को एक नई प्रेणा के साथ जन जन से जोड़ दिया था इस एक यात्रा ने अपनी आजहादी को लेकर भारत के नजरिये को पूरी दुनिया तक पहुँचा दिया था ऐसा एतिहासिक और ऐसा इसलिए क्योंकि बापू की दांडी यात्रा में आजहादी के आगरा के साथ साथ भारत के स्वभाव और भारत के संसकारों का भी समावेश्ता हमारे हाँ नमक को कभी उसकी कीमत से नहीं आका गया हमारे हाँ नमक का मतलब है इमानदारी हमारे हाँ नमक का मतलब है विश्वास हमार यहां नमक का मतलब है वफादारी हम आज भी कहते हैं कि हमने देश का नमक खाया है ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि नमक कोई बहुत किम्ती चीज है ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमार यहां स्रम और समानता का प्रतीक है उस दौर में नमक भारत की आतम निर्भरता का एक प्रतीत था अंग्रे जो ने भारत के मुल्यों के साथ साथ इस आतम निर्भरता पर भी चोट की भारत के लोगों को इंग्लेंड से आने वाले नमक पर निरभर हो जाना पड़े गांदी जी ने देश के उस पुराने दर्द को समझा जन जन से जुड़ी उस नफ़ को पकड़ा और देखते ही देखते ही यह अंदोलन हर एक भारतिय का अंदोलन बन गया हर एक भारतिय का संकल्प बन गया साथियों इसी तरह आजादी की लड़ाई में अलग-अलग संग्रामों अलग-अलग गटनाओं की भी अपनी प्रेणाएं अपने संदेश हैं जिने आज का भारत आत्म साथ कर आगे बढ़ सकता है 1857 का स्वातंत संग्राम मात्मा गांदी का विदेश से लोटना देश को सत्यागरे की ताकत फिर याद दिलारा लोकमान्य तीलक का पुर्ण स्वराज का आहवान नेताजी सुभाज संद्र बोच के नेत्रुत्व में आजाधिन फोच का दिल्ली मार्च दिल्ली चलो ये नारा आज भी हिंदुस्तान भूल नहीं सकता है 1942 का आवे विश्मन यांदोरन अंग्रे जो भारत छोड़का वुद्गोश ऐसे कितने ही अंगिनेत पड़ाओ जिन से हम प्रिर्णा लेते हैं उर्जा लेते हैं ऐसे कितने ही हुतात्मा सेनानी है जिनके प्रती देश हर रोच अपनी करतग्यता व्यक्ष करता है 1857 की क्रांती के मंगल पांडे ताट्या तोपे जैसे भीर हो अंग्रेजों की फोच के सामने निर्विक गर्जना करने वाली राणी लक्ष्पी बाई हो कित्तुर की राणी चन्नमा हो राणी गाइडीन लू हो चंदर से खराजार रामपसाद बित्मल बगत सी सुख़देव राजगुरु अत्वा उल्लाखा गुरुरामसी टिटुस जी पोल रामा सामी जैसे भीर हो या फिर पंडित नहरु सरदार प्रटेल बावा साब आमबेड कर सुख़द चंदरबोत मौलाना आज़ाद खान अब्दुल गफार खान भीर सावर कर जैसे अंगिनत जन्नायक ये सभी महान व्यक्तित्व आज़ादी के आंदोलन के प्रस दर्शक रहे हैं आज़ी के सपनों को भारत बनाने के लिए उनके सपनों का भारत बनाने के लिए हम सामुहिक संकल्प ले रहे हैं इनसे प्रेर्णा ले रहे हैं साथियों हमारे स्वाधीनता संग्राम में ऐसे भी कितने आंदोलन है कितने ही संगर्ष है जो देश के सामने उस रूप में नहीं आए जैसे आने चाहिए थे यह एक एक संग्राम संगर्ष अपने आप में भारत की असत्त के खिलाब सत्त की शसक्त गोशनाये हैं यह एक एक संग्राम भारत के स्वाधीन सभाव के सबूत है यह संग्राम इस बात का भी साथ-चाथ प्रवाण है कि अंडियाएं शोशन और हिंसा के खिलाब भारत की जो चेतना राम के युग में थी महाभारत के कुरुक्षेत्र में थी हल्दी घाटी की रण भूमी में थी सिवाजी के उद्गोश में थी वही सास्वत चेतना वही अदम में शावरिय भारत के हर खेत्र हर वर्ग और हर समाज ने आजहादी की लडाई में अपने भीतर प्रज्वलित करके रखा था जननी जन्म भूमिश्च स्वरगाद अपिकरियसी यह मंत्र आज भी हमें पिलना देता है आप देखिए हमारे इसी तियाज को कोल आंदोलन हो या हो संगर्श खासी आंदोलन हो या संथाल क्रांती कछवा कछार नागा संगर्श हो या कूका आंदोलन भील आंदोलन हो या मुंडा क्रांती सन्यासी आंदोलन हो या रमोसी संगर्ष कितूर आंदोलन त्रावनकोर आंदोलन बारडोली सत्यागरह चंपारन संत्यागरह संभलपूर संगर्ष चुवार संगर्ष मुंदेल संगर्ष ऐसे कितने ही कितने ही संगर्ष और आंदोलनों ने देश के हर भूभाग को हर कालखंड में आजादी की जोती से प्रज्वलीत रखा इस दोरान हमारी सिख गुरु परंपरा ने देश के संस्कृति अपने रिची रिवाद के रक्षा के लिए हमें नहीं उर्जादी प्रेरादी त्याग और बलीदान का रास्ता दिखाया और इसका एक और अहम पक्ष है जो हमें बार बार याद करना चाहिए साथियों आजादी के आंदोलन कि इस जोती को निरंतर जागरुत करने का काम पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिन हर दिसा में हर शेत्र में हमारे संतों ने मांतों ने आचारियों ने वगवदों ने निरंतर किया था एक प्रकार से बक्ति आंदोलन ने राष्ट्र व्यापी स्वाधिन्त आंदोलन की पिठी का तयार की थी पूर्व में चैतने महाप्रभूर आम्तर से परमोस स्रीमत संकर देव जैसों संतों के विचारों ने समाच को दीशा दी अपने लक्ष पर केंद्रीत रखा पच्चिम में मिराबाई एकनाथ तुकाराम रामदाद नर्सी महता हुए उत्तर में संत्रामानांत कबिरदास गोसवामी तुल्दी दास सुर्दाद गुरुनानादेख संत्रइदास दक्षिण में मादवाचारिय निंबाकार चारिय बलवाचारिय रामानुजय चारिय हुए बक्ति कान के इसी खंड में मलिक मुहमत जाइसी, रस्खान, सुर्दास, केश्रवदास, विद्यापती जैसे मानुबाओं ने अपनी रचनाओं से समाज को अपनी कम्या सुधारने के लिए प्रेरिज किया ऐसे अनेकों व्यक्तित्वों के कारण, ये अंदोलन छेत्र की सीमा से बाहर, छेत्र की सीमा से बाहर निकल करके, पूरे भारत के जन जन को अपने आप में समेट लिया आजादी के न सकने के अंदोलनों में, ऐसे कितने ही सेनानी, संत आत्माएं, ऐसे अनेक वीर बलिदानी हैं, जिनकी एक एक गासा, अपने आप में इतिहास का एक एक स्वर्नि मद्याय है हमें इन महानायकों, महानायकों, उनका जीवन इतिहास विदेश के सामने पहुचाना है इन लोगों की जीवन गासाएं, उनके जीवन का संगर्ष, हमारे स्वतंत्रत आंदोलन के उतार चड़ाओ, कभी सभलता, कभी असभलता हमारी आज की पीड़ी को जीवन का हर पाट सिखाएगी एक जुड़ता क्या होती है, लक्ष को पाने की जिद्ध क्या होती है जीवन का हर रंग वो और बहतर तरीके से समझेंगे भाई और बैनों, आपको याद होगा इसी भूमी के वीर सपूत शाम जी कृष्ट वर्मा अंग्रेजों की धर्ती पर रहकर उनकी नाक के नीशे जीवन की आखरी साथ तक आजादी के लिए संगर्श करते रहे लेकिन उनकी अस्तियां साथ दसकों तक इंतजार करती रही कि कब उन्हें भारत माता की गोद नसीब होगी आखिर कर दोजार तीन में विदेश से शाम जी कृष्ट वर्मा के अस्तियां मैं अपने कन्ने पर उठा करके लिए आया था ऐसे कितने ही कितने ही सेनानी है देश पर अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोग है देश के कौने कौने से कितने ही दलीद आदिवाती मैलाए और युवा है जिन्होंने असंगी के तब और त्याक किये याद करिए तमिल नाडू के 32 वर्शे नौजवान कोडी का तुमरान उनको याद कीजे अंग्रेजों ने उस नौजवान को सीर में गोली मार दी लेकिन उन्होंने मरते हुए भी देश के जंडे को जमीन में नहीं गिरने दिया तमिल नाडू में उनके नाम से ही कोडी काथ सब्द जुड़ गया जिसका आरत है जंडे को बचाने वाला तमिल नाडू की ही बेलू नाचियार वो पहली मारानी थी जिनों अंग्रेजी हकुमत के खिलाब लडाई लड़ी थी इसी तरह हमारे देश के आदिवासी समाज ने अपनी वीरता और पराक्रम से लगातार विदेशी हकुमत को गुट्णों पर लाने का काम किया जारखण में भगवान बिर्सा मुंडा उन्होंने अंगेरिजों को चुनोती दी थी तो मुर्मु भाईयों ने संथान अंदोलन का नेत्रत्व किया था ओडिसा के चक्रा विशोई ने लड़ाई छेड़ी तो लक्ष्मन नायग ने गांधिवादी तरीकों से चेतना फैलाई आंदर प्रदेश में मन्यम विरुडी याने जंगलों के हीरो अलूरी स्थिरा राम राजु ने रंपा अंदोलन का बिगल फुका था पासल था खुंग चेरा ने मिजोराम की पहड़ियों में अंग्रेजों से लोहा लिया था ऐसे ही गोमधर, कौवर, लसिद बर्फुकन और सिरत सिंग जैसे असम और प्रवोत्तर के अनेकों स्वाधिनता सेनानी थे जिन्होंने देश की आज़ादी में योगदान दिया यहां गुजरात में बड़ोधा के पास जामुगाड़ जाने के रस्ते पर हमारे नाइका कौम के आदिवाचियों को बलिदान कैसे भूल सकते हैं मानगेड में गोविन गुरु के देतरुतों में सैंकड़ आदिवाचियों का नरसावार हुआ उन्हे लड़ाई लड़ी देश इनके बलिदान को हमेशा याद रखेगा साथियों माभारती के ऐसे ही वीर सपतों का इतियास देश के कौने कौने में गाउं गाउं में है देश इतियास के इस गौरों को सैजने के लिए पिछले छे सालों से सज़क प्रयास कर रहा है हर राज्य हर छेत्र में इस दिशा में प्रयास किया जा रहा है दान्डी यात्रा से जुड़े स्थल का पुनरधार देश ने दो साल पहले ही पुरा किया था मुझे खुद ही सवसर पर दान्डी जाने का सवभागी मिला था अन्डमान में जहां नेताजी सुबाद बोज ने देश की पहली पहली आजाद सरकार बनाकर तिरंगा फैराया था देश ने उस विश्मृत इतिहाज को भी भव्याकार दिया है अन्डमान निकोबार के जीपों को स्वतंत्रता संग्राम के नामों पर रखा गया है आजादिन सरकार के 75 साल पूरे होने पर लाल किले पर भी आयोजन किया गया तिरंगा फैराया गया और नेताजी सुबाद बाबु को सरदान ली दी गई गुजनात में सरदार बल्लभाई पटेल की विश्व की सबसे उची प्रतिवां उनके अमर गवरों को पूरी दुनिया तक पहुचा रही है जलिया वाला बांग में समारक हो या फिर पाई का अंदोलन के स्मृति में समारक सभी पर काम हुआ मामा साबा मेड कर से जुड़े जो सान दसकों से बूले बिसरे पड़े थे उनका भी विकास देशने पंच तिरसक के रुप में किया है इस सबके साथ ही देश ने आदिवासि स्वाधिन्ता सेरानियों के इतियात को देश तक पहुचाने के लिए आने वाली पीडियों के लिए पहुचाने के लिए हमारे आदिवासियों के संगर्श की कथाओं को जोड़ता हुआ देश में मिज्यम बनाने का एक प्रयाश उद्यम्सिल्ता का प्रतिविंत वह हैं भारतिय चाहें देश में रहे हो या फुर विदेशम्हें हमने अपनी महनत से खुद को साबित किया हमें कि गर्व हे हमारे समिधान पर हमें गर्व है हमारी लोग-तंत्र कि प्रमपराओं आज मंगल से लेकर चंद्रवा तक अपनी चाप छोड़ रहा है, आज भारत की सेना का सावर्थ अपार है, तो आर्थी कुरुप से भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, आज भारत का स्टार्ट अप एको सिस्टम दुनिया में आकर्शन का केंद्र बना है, चर्चा का दाल कर, एक सो तीस करोड से दिक आकांग्शाओं की पूर्ति के लिए आगे बढ़ रहा है, साथियों ये भी हम सभी का सवभाग्य है, आज आज भारत के 75 साल और नेताजी सुभाचन दर्वोस की जन्म जैनती के 125 वर्ष हम साथ साथ बना रहे हैं, ये संग्रम सिर्प ति नेता जी सुभाचन दर्वोस दे कहा था कि भारत की आजादी के लड़ाई सरफ ब्रिटिस सामराज जवाद के विरुद्ध नहीं है, बलकि वैश्विक सामराज जवाद के विरुद्ध है, नेता जी ने भारत की आजादी को पुरी मानोता के लिए जरूरी बताया था, सम हुआ, तो दुनिया में दूसरे देशों में भी स्वतंत्रता की आवाज बुलंद हुई, और बहुत ही कम समय में सामराज जवाद का दायरा सिमट गया, और साथियों, आज भी भारत की उपलद्धियां, आज सिर्फ हमारी अपनी नहीं है, बलकि पुरी दुनिया को रोश हमारी विकास यात्रा, पुरी दुनिया की विकास यात्रा को गती देने वाली है, कोरोना काल में यह हमारे सामने प्रत्यक्शन सिद्ध भी हो रहा है, मानवता को महामारी के संक्ट से बहार निकालने में, वैक्सिन निर्मान में भारत की आत्मनिर भरता का, आज पुरी वैक्षिन का सामर्द है तो वसूद है कुटम कम के भाव से हम सब कर दूख दूर करने में काम आरह है कि हमने दूख किसी को नहीं दिया लेकिन दूसरों का दूख कम करने में खुद को खपा रहे है यही भारत के आदर्श है यही भारत का सास्वर दर्शन है यही आत्म निर्भर भारत का भी तत्व ज्यान है आज दुनिया के देश भारत का धन्यवाद कर रहे हैं भारत में भरोजा कर रहे हैं यही नए भारत के सुर्योदै की पहली छटा है यही हमारे भव्य भविश्य की पहली आभा है साथियों कि गीता में कि साथियों कि गीता में भगवान सी कष्ण ने कहां है समा दुखा सुखम धिरमसा सम दुखा सुखम धिरमसा अमृतत्वा ये कल्पते अर्थात जो सुख दुख आराम चुनोत्यों के बीच भी धैर्य के साथ अटल अडिग और सम रहता है वही अमृत को प्राप्त करता है अमृत्व को प्राप्त करता है अमृत महुत्सव से भारत के उजवल भविश का अमृत्व प्राप्त करने के हमारे मार्ग में यही मंत्र हमारी प्रेनना है आईए हम सब द्रड़ संक्रप होकर इस राष्ट यगना में अपनी भूमी का निभाएं साथियों आजादी के अमृत महुत्सव के दोरान देश वाच्यों के सुजावों से उनके मौलिक विचारों से अंगिनत असंग के आइडिया निकलेंगे कुछ बाते अभी जब मैं आ रहा तो मेरे मन में भी चल रही थी जन भागीदारी जन सामाने को जोड़ दा देश का कोई नागरी कैसा नहों किस अमृत महुत्सव का हिस्सा नहों अब जैसे माली जम छोटा सा एक उदार दे अब सभी स्कूल कॉलेज आजादी से जुड़ी हुई 75 घटनाओं का संकलन करें हर स्कूल तै करें वे हमारी स्कूल आजादी के पच्चतर घटनाओं का संकलन करें पच्चतर ग्रूप बनाएं उन घटनाओं पर वो पच्चतर विध्यारती पच्चतर ग्रूप जिसमें आट सो हजार दो हजार विध्यारती हो सकते हैं एक स्कूल ये कर सकता हैं छोटे छोटे हमारे शिश्व मंदिर के बच्चे होते हैं बाल मंदिर के बच्चे होते हैं आजादी के अंदोलन से जुड़े 75 महापुरूशों की सूची बनाएं उनकी वेश भूशा करें उनके एक बाक्य को बोले उसका कंपेटिशन हो स्कूले में भारत के नक्षे पर आजादी से जुड़े 75 सान चिनित किये जाएं बच्चों को बताये जाएं बताओ भाई बाडुली कहां आया है चंपरन कहां आया लो कॉलेज के छात्र छात्राएं ऐसी 75 घटनाएं खोचे और मै कानूनी जंग कैसे चला कानूनी ड़ाई कैसे चली कौन लोग थे कानूनी लड़ाई लड रहे थे आजाजी के वीरों को बचाने के लिए कैसे कैसे प्रयास हुए अंग्रेज सल्कनत के जुडिश्यरी का क्या रवया भार सारी बाते हम लिख सकते हैं जिनका इंट्रेस ना ये सब शुरू में हस्त लिखी थो बाद में इसको डिजीटल स्वरूप भी दिया जाए और मैं चाहूंगा कुछ ऐसा कि हर स्कूल कॉलेज का ये प्रयास उस्कूल कॉलेज की धरोर बन जाए और कोशिश हो कि ये काम इसी 15 अगस्ते पहले पुरा कर लिया जाए अब देखिए पुरी तरह वैचारिक अधिश्टान त्यार हो जाएगा बाद में इसे जिलाव व्यापी राज व्यापी देश वापिस पर धाय भी आउजित हो सकती है हमारी रुआ हमारे स्कॉलर ये जिम और उसके बाद हमारे समाज की जो उपलब्दिया रही है उन्हें दुनिया के सामने और प्रकरता से लाएंगे मैं कलांज, साहित, नाटे जगत, फिल्म जगत और डीजिटल इंटरेंडमेंट से जुड़े लोगों सभी आगरा करूंगा कितनी अद्वितिया कहानिया हमार युआ को ही उठानी है, साइन्स हो, टेक्नलोजी हो, मेडिकल हो, पॉलिटिक्स हो, आर्ट हो, कल्चर हो, आप जीस्त भी फिल्में हैं, अपनी फिल्म का कल आने वाला कल, बहतर कैसे हो, इसके लिए प्रयास किया जा है, मुझे विश्वास है, के 130 करोर देश्वासी, आज जादी के इस अमरूत महोत समसे जब जुडेंगे, लाखों स्वाधीन ता सेनानियों से प्रेणा लेंगे, तो भारत बड़े से बड़े लक्षों को पुरा करके रहेगा, अगर हम देश के लिए, देश के लिए, समाज के लिए, हर हिंदुस्तानी अगर एक कदम चलता है, तो देश एक सो तीस करोर कदम आगे बढ़ जाता है, भारत फिर बाहर फिर आत्म निर्फर बनेगा, विश्व को नहीं दिशा दिखा देगा, इनी सुपकामराओं के साथ, आज जो दांडी आत्रा के लिए चल रहे हैं, एक प्रकार से, बड़े तामजाम के बीना, छोटे सुरूप में आज उसका प्रारंब हो रहा है, लेकिन आगे चलते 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 जैसे दिन बित्ते जाएंगे, हम पंदर आगस के निकट पहुँचेंगे, ये प्रकार से पुरे हिंदुस्तान को अपने में समेट लेगा, ऐसा बड़ा महोत्सो बन जाएगा, ऐसा मुझे विश्वास है, हर नागरिक का संकल्प होगा, हर संस्था का संपल होगा, हर संगठन का संकल्प होगा, देश को आगे ले जाने का, आज हदी के दिवानों को सद्धांजली देने का, यही रास्ता होगा, मैं इनी कामना के साथ, इनी शुब कामनाओं के साथ, मैं फिर एक बार, आप सब को भारत माता की बहरत माता की वंदे वंदे जैहिन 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 कर्वारूमूदर घंरे नहीं जा सबस्क्राटा इसान है कि आपक पड़ा इसान है प्रवेद कोष्दा में अवी हिद्वेदा इसान है बोलाओ जी अभणा फजा है।